नमस्कार दोस्तों, Jaiwal point के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, जितने भी लोगों का ग्रुप डी का एग्ज़ाम है और सभी तैयारी में लगे हुए हैं, तो मैं उनसे कहना चाहूँगा कि आपका एग्ज़ाम कब होगा। देखिए, आपकी जो एग्ज़ाम की डेट आई हुई है वो जुलाई मंथ आई हुई है और हंड्रेड परसेंट से कंफर्म है कि जुलाई से अब एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएंगे, क्योंकि अब काफ़ी लेट नहीं कर सकते रेलवे वाले भी, कई बार उन्होंने डेट दे दे दी है और ये ऑफिशियल डेट है आपकी। तो जुलाई मंथ आप याद रखिएगा कि आपका जो एग्ज़ाम है वो जुलाई से स्टार्ट है और लगभग लगभग जो रेलवे के एग्ज़ाम्स होते हैं, जो प्रीलिम्स एग्ज़ाम होते हैं, वो तीन महीने का टाइम के आसपास ख़त्म होते हैं। इसके अलावा अगर आप अपनी प्रिपरेशन कर रहे हैं तो देखिए, मैं आपको एक मिनिमम से जो नंबर बताऊं, अगर आप एक जनरल कैटेगरी में और आपका कोई भी जोन है तो फिर आप जनरल कैटेगरी से है तो सत्तर नंबर तक आप अपनी तैयारी को अच्छे से करके चलिएगा भाई, ठीक है, क्योंकि सत्तर नंबर से कम आप मान के मत के मत चलिएगा कि हमारा सत्तर नंबर से कम पे सिलेक्शन हो जाएगा। रही बात नॉर्मलाइजेशन की, वो एक बात अलग है कितना नॉर्मलाइजेशन आपको कब कब मिलेगा, ठीक है, कौन सी शिफ्ट आपकी आसान होगी या हार्ड होगी। लेकिन फिलहाल जो भी आप टेस्ट लगा रहे हैं, मॉक लगा रहे हैं या फिर कुछ भी तरीके से आप सोच के चल रहे हैं अपने दिमाग में, तो एक सत्तर नंबर तक आप अपना सोच के चलिएगा कि इतने हमारे रो मार्क्स आ जाए तो फिर आप बिल्कुल सेफ हो जाएंगे। फिर आपको नॉर्मलाइजेशन भी कितना मिले या फिर कोई भी शिफ्ट हो या फिर कोई भी आपका जोन हो, उसमें आपको आप बिल्कुल एक सेफ तरीके में जा सकते हैं। आप सोच सकते हैं कि अब हमारा सिलेक्शन पक्का हो जाएगा, ठीक है। बस मैं यही कहना चाहूँगा कि इससे कोई आप अपना कट ऑफ का आइडिया मत लगाइएगा कि सर इतनी हाई कट ऑफ बता दी, कम बता दी, अलग अलग तरीके का अपना तथ्य मत लगाइएगा। लेकिन बस इतना है कि आप अभी फ़िलहाल जो है मान करके चलिएगा भाई इतने नंबर हमें करके आने हैं, इतने क्वेश्चन आपके माइंड में होने चाहिए कि इतने तो हो जाएँ, ठीक है। आप पचास साठ मत सोच के चलिएगा कि लोग बहुत सारे ऐसे सोचते हैं कि हमारे पचास आ जाए, बीस का नॉर्मलाइजेशन मिल जाए, नहीं भाई बिल्कुल भी मत आप जो है इस तरीके से सोचिएगा। आपको जुलाई में एग्जाम होगा, दो महीने का टाइम है आपके पास और उन दो महीने में अच्छे तरीके से आप अपना स्कोर देखिएगा और रिवीजन कर लीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा। इतना ही मैं कहना चाहूँगा। तो चैनल पर बने रहिएगा, चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।